हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Abhyas live पर और हम लोग थीम बेस्ड idioms पढ़ रहे थे और इसी सीरीज़ में आगे की ओर चलते हैं और आज का हमारा वर्ड है एप्पल। तो एप्पल यानी <laughs> सेब, भाई बड़ा कीमती होता है सेब और इस सेब से बहुत सारी चीज़ें बनती भी हैं, है ना। ये सेब कभी झगड़े का जड़ बन जाता है तो कभी कोई सेब जैसा प्यारा हो जाता है, ठीक है, तो कभी एप्पल पाई ऑर्डर आ जाता है। आइए आज इन्हीं सारे वर्ड्स को हम लोग शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं। पहला word apple of one's eye, यानी कि आप किसी के आँखों के एप्पल हैं। किसी के आँखों के एप्पल का मतलब वो जैसे किसी उसके नज़र में जैसे कोई एप्पल कोई सेब जितना इम्पोर्टेंट है, जितना महत्वपूर्ण है, जितना प्यारा है, उतने ही प्यारे आप हैं। यानी एप्पल ऑफ वंस आई का मतलब समवन वेरी डियर और फेवरेट। जैसे she is apple of his grandfather's eye, जैसे वह अपने दादा की बड़ी प्यारी है भाई। या आप कह सकते हैं कि I am apple of my father's eye, मैं अपने पापा का बड़ा प्यारा हूँ, है ना। वैसे तो पापा का परी होते हैं, है ना, माँ का लाडला होते हैं, लेकिन आप बोल सकते हैं कि I am apple of my mother's eye, मैं अपने माँ का आँखों का तारा हूँ। तो एप्पल ऑफ वंस आई का मतलब होता है आँखों का तारा होना, यानी बहुत प्यारा होना। इसी तरीके से दूसरे वर्ड मीनिंग पे चलते हैं। दूसरा वर्ड मीनिंग है एप्पल पाई ऑर्डर। अब आपने देखा होगा कि जैसे एप्पल है, जब कभी भी आप फल के दुकान पर जाते हैं तो फल के दुकान पर देखते हैं कि वो फ्रूट्स यानी Apples को किस तरीके से अरेंज किया रहता है। तो आप देखेंगे कि वो बिल्कुल एक पाई में और एक ऑर्डर में Apples को लगाते हैं ताकि वो बिल्कुल परफेक्ट और ऑर्डरली मैनर में अरेंज हो जाए। तो इसका यही मतलब भी होता है, something arranged in a perfect and orderly manner, सुव्यवस्थित रूप से किसी भी चीज़ को करना, इसे कहते हैं एप्पल पाई ऑर्डर। बिल्कुल एक एप्पल को पाई में और ऑर्डर में लगा दिए हैं। नेक्स्ट वर्ड मीनिंग पे चलते हैं। तीसरी वर्ड मीनिंग है एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। डिस्कॉर्ड का मतलब होता है किस कोई डिस्प्यूट या क्वारल या कंटेंशन यानी मतभेद। तो एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड का मतलब क्या हुआ कि इस सेब की वजह से इन दोनों के बीच में झगड़ा हो रहा है। तुम ये सेब खा गई, नहीं नहीं मैं ये सेब नहीं खाई तो तुम्हारा दिमाग खराब है, यानी इस सेब की वजह से झगड़ा हो रहा है। तो ये सेब क्या है, झगड़े की जड़ है, यानी अ कॉज ऑफ प्रॉब्लम है, कॉज ऑफ डिस्प्यूट है, ठीक है, कॉज ऑफ क्वेरल है। इसी के लिए एक और फ्रेज बनता है बोन ऑफ कंटेंशन, उसका भी मतलब होता है झगड़े की जड़। नेक्स्ट वर्ड मीनिंग आती है कंपेयरिंग Apples एंड ऑरेंजेज। अब कंपेयर कर रहे हो, देखिए मैडम का मुंह बना के देख रही हैं, सेब बढ़िया लग रहा है या संतरा, अरे यार कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, क्या कंपैरिजन कर रहे हो? एक तरफ Apples है, दूसरी तरफ ऑरेंज है, comparing two things which are very different from each other. कोई दो चीज़ जो एक दूसरे से बिल्कुल अलग है तो उसे कहते हैं कंपेयरिंग Apples एंड ऑरेंजेज। तीसरा आता है भाई बैड, नेक्स्ट वर्ड है बैड एप्पल। बैड एप्पल का मतलब वो एप्पल जो आप देखेंगे कई सारे Apples में से किसी में कुछ ख़राब हो जाता है और अगर वो ख़राब है तो साथ ही साथ वो अन्य को भी ख़राब करेगा, जो अदर फ्रूट्स हैं, अदर Apples हैं, उनमें भी इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो वह जो दूसरों के लिए समस्या या परेशानी पैदा करता है, या अ बैड मैन जो होता है, अब a person or things which has negative impact on others, जो किसी दूसरे को नकारात्मक प्रभाव डालती है या बैड इन्फ्लुएंस पड़ता है उसका, तो उसे बैड एप्पल कहा जाता है। गांव में कुछ ऐसे लड़के या शहर में कुछ ऐसे होते हैं जिनकी वजह से बहुत सारे लोगों का फ़र्क पड़ता है, या कुछ ऐसे कम्युनिटी से आ जाते हैं कि ये मुस्लिम कम्युनिटी का है, अब देखिए ये ऐसे होते हैं वैसे नहीं भाई, वहाँ मतलब ये नहीं है कि ये मुस्लिम कम्युनिटी का है, जी नहीं, वो इंसान गलत है तो उसकी वजह से दूसरे पे निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो बैड एप्पल का मतलब क्या होता है? Someone who is bad influence on others, जो दूसरे पर बुरा प्रभाव डालता है। नेक्स्ट आते हैं एडम्स एप्पल। एडम्स एप्पल क्या है भाई? एडम्स एप्पल का मतलब होता है बिल्कुल जैसे इसमें एक हम एक फिक्शनल स्टोरी कह सकते हैं कि जो आदम थे यानी एडम थे, वो क्या किए कि सेब खा रहे थे और सेब खाते समय समझ लीजिए कि उनका अटक गया गले में, और ज्यों ही अटका गले में तो वो अटका रह गया और हमारे गले में एक कंठ जैसा निकल गया। तो अब देखे होंगे कि apple like structure in front of the throat, जो गला है गले में थोड़ी सी ये निकला रहता है बाहर, ये जो कंठ है इसी को हम एडम्स एप्पल कहते हैं, ठीक है। तो एप्पल से रिलेटेड जो वर्ड मीनिंग्स है वो छः वर्ड मीनिंग बनती है, जिसमें हम लोगों ने पहला वर्ड मीनिंग पढ़ा एप्पल ऑफ वन आई यानी समवन वेरी डियर और फेवरेट, दूसरा एप्पल पाई ऑर्डर यानी कि perfect and orderly manner something, फिर तीसरा हमने पढ़ा एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड झगड़े की जड़ यानी अ कॉज ऑफ प्रॉब्लम, चौथा हमने पढ़ा कंपेयर Apples एंड ऑरेंजेज यानी comparing two things very different from each others, and पांचवा हमने पढ़ा बैड एप्पल वह जो दूसरों के लिए समस्या पैदा करता है यानी someone who is of bad influence on others, और एडम्स एप्पल का मतलब होता है कंठ, ठीक है। So thanks for watching, please like share and subscribe. जय हिंद।